इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश करूंगा एक ऐसे टॉपिक को जो क्लास टेंथ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्लास टेंथ के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ टॉपिक क्या है। टॉपिक है beating of heart और reflex action. Beating of heart और reflex एक्शन में हमें डिफरेंस बताना कि बेसिक डिफरेंसेस के बीच में क्या रहते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है reflex एक्शन। ये तो एक डिफरेंस के तौर पे है, डायरेक्ट भी पूछ सकता है what are reflex action. Reflex action से रिलेटेड डायग्राम बनाइए, जो एक डायग्राम रहता है सर्कुलेटरी डायग्राम जो रहता है, जो एरो शेप में बनाया जाता है, एरो डायग्राम आप बोल सकते हो ना। तो reflex एक्शन का डायग्राम पूछ सकता है, reflex reflex action and reflex जो कर्व रहती है उसके बारे में पूछते हैं। तो देखते हैं इसके बारे में, beating of heart और reflex एक्शन में क्या अंतर है। तो beating of heart यानी कि दिल का धड़कना, और reflex एक्शन यानी कि इंस्टेंटेनियस जो एक्शंस होते हैं जो हमारे ब्रेन के कंट्रोल में नहीं होते, उसे बोलते हैं reflex एक्शन। अब देखते हैं इनके डेफिनेशन के बारे में। Involuntary actions are the actions which are not controlled by our will. ऐसे एक्शंस जो हमारे एक्शन हमारी इच्छा से कंट्रोल नहीं होते उसे बोलते हैं इनवॉलंटरी एक्शंस। उसमें ही beating of heart एक एग्जाम्पल है। Reflex actions are the sudden action in response to something. जबकि जो reflex एक्शन है वो क्या है, वो किसी चीज के जवाब में, किसी चीज के रिस्पॉन्स में जो अचानक से किए गए सडन जो एक्शंस होते हैं उन्हें बोलते हैं reflex actions. दूसरा पॉइंट देखते हैं, they do not need any kind of stimulus to work. यानी कि beating of heart जो है उसमें किसी टाइप का स्टिमुलस नहीं चाहिए। स्टिमुलस क्या है, कोई आउटर एजेंट नहीं चाहिए जिसकी वजह से वो हम काम करने के लिए मजबूर हो, तो इसमें किसी टाइप का स्टिमुलस की जरूरत नहीं है। स्टिमुलस मतलब आउटर फैक्टर जो उस चीज को मतलब इनिशिएट कर रहा है उसे स्टिमुलस बोलते हैं। तो beating of heart तो नेचुरल प्रोसेस है, इसमें कोई स्टिमुलस की जरूरत नहीं है। जबकि जो reflex actions होते हैं उसमें एक स्टिमुलस चाहिए, आउटर फैक्टर चाहिए जिसकी वजह से वो काम होगा। तो अब थर्ड देखते हैं, these actions are regulated by the brain. जो beating of heart होते हैं वो एक टाइप का invouluntry एक्शन है और ये ब्रेन के द्वारा रेगुलेट किया जाता है। जबकि जो reflex एक्शन होते हैं हमेशा स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा रेगुलेट किए जाते हैं, स्पाइनल कॉर्ड। अब अगला पॉइंट है, they do not involve skeletal muscle. जो beating of heart होते हैं और इनवॉलेंट्री जो एक्शंस होते हैं उनमें स्केलेटल मसल की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, जबकि reflex एक्शन होता ही स्केलेटल मसल के द्वारा है। जैसे कि हमारे मान लीजिए हमारे हाथ को किसी ने किसी गर्म चीज को टच कर लिया, जैसे तवे को टच कर लिया, तो अचानक से हाथ हम पीछे लेंगे तो यानी कि हमारी मसल स्केलेटल मसल्स का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। तो reflex एक्शन में स्केलेटल मसल इसमें इन्वॉल्व होती है। अब अगला पॉइंट देखते हैं, these actions are perform throughout one's life. यानी कि जो beating of heart या फिर इनवॉलेंट्री जो एक्शंस होते हैं वो जीवन भर किसी व्यक्ति की जिन, पूरी जिंदगी चलते रहते हैं, ठीक है। जबकि reflex एक्शन क्या है, reflex एक्शन जब हमें इसकी जरूरत पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी मतलब क्या है, जब हमारे कोई स्टिमुलस हमें उस चीज को करने के लिए मजबूर करेगा, तो कोई इमरजेंसी सिचुएशन आएगी, तो ऐसी चीजें reflex एक्शन हम करते हैं। अब अब Next point, this action may be quick or slow. Involuntary जो एक्शंस होते हैं beating of heart है, ये तेजी से भी हो सकता है और स्लो भी हो सकता है, जबकि जो reflex एक्शन है वो हमेशा क्विक रहता है, इंस्टेंटेनियस रहता है। अब एग्जांपल्स की बात करें तो देखिए beating of heart तो खुद एक कोई दिक्कत ही नहीं है, beating of heart तो एक invouluntary एक्शन है, जबकि अगर reflex actions के एग्जांपल की बात करी जाए तो जैसे ब्लिंकिंग हो गया, और जब हम किसी चीज़ को हॉट चीज़ को टच कर लेते हैं, जैसे हॉट तवे को टच कर लिया, हॉट प्लेट को टच कर लिया, तो अचानक से जो हम अपना हाथ हटाते हैं वो एक reflex एक्शन का एग्जाम्पल है। तो अब इसी चीज़ को एक बार दोबारा फटाफट देख लेते हैं ताकि और चीज़ें क्लियर हो जाए। अब आपको एग्जाम में पॉइंट बाय पॉइंट लिखनी है चीज़ें, तो इसलिए इसको अच्छे से मेमोराइज करना है, लिख लिख के देख लीजिएगा। beating of heart, तो एक्चुअली beating of heart जो है वो invouluntary एक्शन है, तो invouluntary एक्शन है beating of heart, जबकि जो reflex एक्शन होते हैं वो स्पॉन्टेनियस या फिर इंस्टेंटेनियस एक्शंस होते हैं और वो किसी स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में किए जाते हैं। The involuntary actions are the actions which are not controlled by our will, जो हमारी इच्छा से कंट्रोल नहीं होते उसे बोलते हैं invouluntary एक्शन, और beating of heart इसका ही एक एग्जाम्पल है। जबकि reflex action are the sudden action in response of something, यानी कि किसी के हम जब हम रिस्पॉन्स करते हैं तो सडन एक्शंस जो होते हैं उसे बोलते हैं reflex actions. दूसरा point, they do not need any kind of stimulus to work, किसी का तरीके का कोई स्टिमुलस या फिर आउटर फैक्टर की जरूरत नहीं होती beating of heart के लिए, जबकि जो reflex एक्शन है उसमें स्टिमुलस की जरूरत होती है। स्टिमुलस क्या होगा, जैसे अगर किसी गर्म तवे को टच कर रहे हैं तो स्टिमुलस है वो वहाँ गर्म तवा जो कि हमें ये reflex एक्शन करने के लिए मजबूर कर रहा है। These actions are regulated by the brain, जो beating of heart है ये ब्रेन के द्वारा या फिर जो invouluntary एक्शन है वो ब्रेन के द्वारा हमारी इच्छा के द्वारा इच्छा से होते हैं, ब्रेन रेगुलेट कर सकता है। जबकि जो reflex एक्शन होते हैं स्पाइनल कॉर्ड, मेन पॉइंट है, सबसे मेन पॉइंट है ये, इस पॉइंट को आप मार्क कर लीजिएगा। reflex एक्शन जो होते हैं वो हमेशा स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा रेगुलेट किए जाते हैं, जबकि invouluntary एक्शन जो होते हैं वो हमेशा ब्रेन के द्वारा किए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, they do not involve skeletal skeletal muscle. Beating of heart में स्केलेटल मसल का कोई रोल नहीं है, जबकि जो reflex एक्शन होता है उसमें स्केलेटल मसल की इन्वॉल्वमेंट होती है। अब अगला क्वेश्चन है, अगला पॉइंट है, these actions are perform throughout one life. अब किसी आदमी की, किसी व्यक्ति की पूरी जिंदगी ये invouluntary actions चलते रहते हैं, जैसे beating of heart है तो पूरी जिंदगी चलता रहेगा, जबकि reflex एक्शन जो है इमरजेंसी सिचुएशन में ही होते हैं। These action are produced in response to event of an emergency. This action may be quick or slow. Beating of heart जो है ये क्विक भी हो सकता है, स्लो भी हो सकता है, तेज भी हो सकता है और धीमा भी हो सकता है। जो reflex एक्शन होगा वो हमेशा क्विक होगा, नो डाउट।